आज लखनों में सुबा दस बजे किसानों के महापंचायत यूपी चुनाओं में बीजेपी को घेडने की तैयारी MSP गारेंटी पर कानून मनाने पर जूर लखनों में बंगला बाजार में किसान महापंचायत का होगा आयोजन राकेश टिकेट की अपील अधिक से अधिक संख्या में पहुँचे किसान महापंचायत में MSP गारेंटी कानून के अलावा कि इंद्रे गिरह राज्य मंत्री की बरगास्तिकी का सवाल उठा किसानों की समस्याओं के साथ महापंचायत में होगी चर्चा कल सयुक्ति किसान मूर्चा ने पीएम मोधी को ओपन लेटे लिखा छे डिमांड भी रखी आंदोलन पर बैटे किसानों की छे डिमांड तीन पुरानी और तीन आंदोलन के दौरान खटनाओं को लेकर रखी किसानों की डिमांड है माइस पीपर कानून बनाए सरकार इसके बाद बिजली संचोधन एक को वापस ले किसानों की तीसरी मांग है कि NCR में एर क्वालिटी अध्यादेश में किसानों को सजा देने का प्रावदान हटे किसानोंने डिमांड की है कि इस आंदोलन के दौरान किसानों पर मुकदमे जो दर्ज हुए उसे वापस लिये जाए किसानों की छटी मांग है कि अंतिम मांग अंदोलन के दौरान शहीद हुए सास्तों किसान परिवारों को मौफजा दिया जाए कौंग्रिस नेता राहूल गांदी का तंज किसान पी-म की बाद पर विश्वास करने को तयार नहीं राजस्तान कैबिनेट विस्तार के बाद भी खतम नहीं हुआ राजस्तान कॉंगरिस से कले नराज एमले ने सीम गैलोट को लोकी चिठी पूछा कौनसी काबलियत हासिल करे ताकि मंत्री बन सके पाइलेट का नाम लिये बिना सीम अशो गैलोट बोले धैरे रखने पर सब को हक मिलता है राजस्तान के कैबिनेट मंत्री रमेश मीना का बयान पूरे राजस्तान को प्रतिनी तित्व मिला फिर बदल में से कौंग्रिस को फायदा कल राजस्तान में गैलोट मंत्री मंडल का विस्तार हुआ 11 चार्जे मंत्रियों न शपत लीग पा लेट गुट के विधाया के हिमाराम चौद्री बने काबिनेट मंत्री मेंदरजीत सिंग और रामलाल जात को बनाया काबिनेट मंथरी मैज जोशी विश्मेंदर सिंग और रमेश मीर्णा को बनाया गया कैबिनेट मंतरी भजनलाल जाटफ और टीकाराम जूली भी कैबिनेट मंतरी बने महिला मंतरियों में ममता भुपेश और शकुंतला रावद बनी कैबिनेट मंतरी जाहिदा खान राज्य मंतरी के रूप में शपती शेम अशोग गैलोट का बयान जो लोग मंतरी नहीं बन पाएं उनकी एहमेद कम नहीं हुई है छे विदायक बने सीम गैलोट के सलाकार जीति इंदर सिंग, बाबुलाल नागर और राजकुमार शर्मा बने सलाकार अमेरिकी राश्टरपती के समिट फॉर डमोकरसी में भाग लेने के लिए पियम मोधिक होने होता केंद्रिय ग्रह मंतरी यमिशा आज मनिपूर में आदिवासी स्वतनतता सेनानी संगाले की आदार शिला रखेंगे वीडियो कॉन्फरिंसिंग के जरिय कारेकरब में शामिल होंगे यमिशा जंजाती मामलों के मंतरी अरजुन मुंडा और मनिपूर के सीम भी रहेंगे मौचूद जंजाती मामलों के मंतराले ने परियुजना के लिए 15 करोड उपे मनजूर की हैं बीज़पी अधिक जपी नड़ा का आज से यूपी का दो दिन का दोरा संगठन की बैटक में हिस्सा लेंगे गुरगपूर कानपूर में बूद अधिक सम्मीलनों को संबोदित करेंगे दोपेर सारे बारा बजए गुरगपूर के गुरखशकात मंदिर भी पहुंचेंगे नड़ा कानपूर में शेत्री कारले के सासाज जिलों की जिराकालेरों का भी ऑनलाइन उधाटन करेंगे सौस्त मंत्री मनसुक बंडाविया क्रोना ठीका करेंगे को लेकर करेंगे समिक्षबैटक वैक्सिनेशन पर मनिपूर मिखालाय नागलै और पुडूचेरी में कुरोना के ठीके की रफ्तार कम 70% से भी कम लोगों को ठीके लगे हैं सरकार ने महीने भर चलने वाली हर घर दस तक मुहीम शुरू किया जिसमें लोगों को घर-घर जाकर टीका लगाया जाएगा MPG CM शिवरां सिंग चोहान का बयान हमने फैसला किया है कि भोपाल और इंदौर में पुलिस कमिशनेट सिस्टम लागू होगा शिर्वाल ने कहा कि पुलिस अच्छा काम कर रही है लेकिन शहरी जनसंक्या बढ़ने से कानून ववस्था की नई समस्या भी पैदा हो रही है आसे 25 नमबर तक दिल्ली में रहेंगी ममता बैनर जी संसत्या शित कालिन सत्र से पहले विपक्ष के नेताओं के साथ मुलाकात करेंगी दिल्ली दौरे पर ममता पीम मोधी से भी मुलाकात कर सकती है केंदर से फेंडिंग फेंडिंग कोरोना वैक्सिन के आपूरती पर बात कर सकती है PMC बात्चीत में ममता BSF का जुरावा मुद्द उठा सकती है BSF के अधिकार शेत्री को 15-50 किलोम्टर किये जाने का विरोध कर रही है त्रिपुरा के मुद्दे को दिल्ली में उठाने की तैयारी शीत काली सत्र के लिए विपक्ष के नेताओं को इस मुद्दे पर लाम बंद करेंगी ममता बैनर जी ममता से पहले देर रात दिल्ली पहुंचे टीमसी के कई सांसर सप्रीम कोट का रुख कर सकती है त्रिपुरा पुलिस ने टीमसी नेता शायनी घोश को गिरफतार किया उन पर हत्या की कोशिश का केस दर्च हुआ है त्रिपुरा में तानाशाई का आरोफ लगाया कहा कि आवाज उठाने जा रहा है अविशेक बैनर जी को इजाज़त नहीं मिली आज त्रिपुरा पुंचेंगा विशेक बैनर जी आज पंचाब के मोगा से चुनावी बिगुल फुकेंगे अर्विन केज़िवाल सीम फेस की घोशना भी कर सकते है मोगा और लुध्याना में पार्टी के कारेकरम में लेंगे हिस्सा कल्स अमरिस्सर में पार्टी के कारेकरताओं से बिलेंगे सीम फेस को लेकर भगवंत मान भी लाइन में पार्टी ने अभी तक उनके नाम पर नहीं लगाई है मोहार पार्टी से नाराज होने की खबर स्कूल सर्टिफिकेट में समीर का नाम एक मुस्लिम के दौर पर दर्ज है, वांखरे पर नाबालिक रहते हुए बार का लाइसेस मिलने का भी आरोप लगाया दिली की आवो हवा अब भी खराब, एर क्वालिटी इंडेक्स 349 पर दिली में प्रदुशन को देखते हुए अगले आदेश तक बंद रहेंगे स्कूल, ऑनलाइन कक्षाई जारी रहेंगी प्रदुशन को लेकर दिली में लगाये प्रतिबंदों की आज होगी समिक्षा, दिली के परेवायन मंत्री गोपाल रायज शामिल होंगे दिली सरकार ने 21 नमंबर तक कंस्रक्शन के काम पर रोक लगाई थी, रोक गयर जरूरी चीजें लाने वाले ट्रकों पर भी लगाई गई थी नौसेना के बेड़े में विशागा पटनम को कमिशन किया गया, आत्म निर्वर भारत अभियान के तैर निर्मान, ब्राम्मूस और बराक मिसाइल से लैस रक्षा मंतरी राजणास सिंग ने मुंबई डॉक यार्ड में आयनेस विक्षन, विशागा पटनम को कमिशन किया गुजरात में आज से पहले से पांचवी तक के बच्चों के लिए खुले स्कूल, कुरोना गाइडलाइन्स का पालन करना जरूरी होगा कानपूर में All India Muslim Personal Law Board की दो दिन की मीटिंग खतम हुए, बोर्ड में एम पत पर लोगों का सिलेक्शन हुआ मीटिंग में बारा पस्तावों पर चर्चा हुए, मुसलमानों से की गई अपील, देहस से बचे, शादियों में फिजूल खर्ची ना हो मुलाना सैफुल्ला रह्मानी का बयान, धार्मिक पामलों पर टिपपनी करने वालों पर हो एक्शन सरकार बनाये कानून महु में मुकतार अंसारी के सायोगी और माफिया सुरेच सिंग की एक करोर बयासी लाग की प्रॉपर्टी जब्त की गई, जलादिकारी के आदेश पर की गई कारवाई के दौरान सेटी मेजिस्टेट और सीयो समेत पुलिस बल मौजूद रहा लक्तों में मुकतार अंसारी की एक प्रॉपर्टी कुर्की कुर्की पुलिस ने की कारवाई जलपाई गुडी में चाय बागान में काम करने वाली लड़कियां रग भी खेल रही है का कि हम खुश है कि गाउं से निकल कर भारत के लिए हम खेलते हैं एक खिलाडी ने बताया कि हम अब तक स्टेट, क्लब, समित काफी मैच खेल चुके हैं हमने दो इंटरनाशनल मैच भी खेले हैं कानपूर नगर में जीका वाइरस के अब तक कुल 149 ने मामले सामने आये हैं जिसमें से एक तो 23 मामले नेगटिव हैं मुख्य चिकिसा अधिकारी ने जानकारी दी है मतूरा में यमुना एक्सप्रेस वेब पर लगा ट्राफिक जाम लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ा आज 82 साल के हुए मुलायम सिंग यादव जोश में समाजवादी पार्टिव के कारे करता साथगी से जनम दिन मनाने की तैया आई देश में कुरोना के 10,488 नए केस सामने आए हैं 24 खंटे में 313 लोगों ने दम तोड़ा है माराश्टर में कुरोना के 845 नए केस 730 मरीज ठीक हुए मुंबई में कुरोना के 213 नए मामले सामने आए हैं 281 लोग रिकवर हुए हैं बीते 24 खंटे में 3 लोगों की मौत हुई हैं केरल में कुरोना के 5,000 से जादा मामले सामने आए करीब 8,000 मरीज ठीक हुए हैं दिल्ली में कुरोना के 29 नए केस सामने आए 24 खंटे में 45 मरीज रिकवर हुए गाज़बाद में साथ गौत असकरों को पकरवाने पर भढ़के समाजवादी पार्टी के विधायक बीज़ेपी MLA को धमकी भी दी धमकी का वीडियो वाइरल हुआ, पुलिस ने S.P. विधायक असलम चौज़े के खिलाब F.I.R. दर्ज की बियार के हाजीपूर रेलवेस्टेशन पर लूट पार्ट के दोरान ट्रेन से नीचे गिरने से लड़की घायल जुएलरी और मुबाइल लेकर भागे लड़के J.R.P. प्रभारी ने बताया कि खिड़की के बाहर से दो लड़कों ने लड़की के हाज से मुबाइल खींचने की कोशिश की उसी दौरान हाथसा हुआ UP ATS ने दो रोहिंग्या सदस्नों को गिरफतार किया, कोलकाता से दोनों की गिरफतारी हुए बांगलादेश और मायनमार के नागरिकों को अवैद तरीके से भारत में लाने और उनके लिए फर्जी डॉकुमेंट्स बनाने का काम करते थे, गिरफतार चार नागरिकों से पूछता जारी आखरी T20 मैच में भारत ने न्यूजिलैंड को 73 रन से हराया 30 से सिरीज पर कबजा किया भारत ने पहले बैटिंग करते हुए 7 विकट पर 184 रन बनाए न्यूजिलैंड की टीम 111 रन पर ओल आउट हुई भारत की तरफ से अक्षर पटेल ने 3 ओवर में 9 रन देकर 3 विकट लिये अक्षर पटेल को शांदार गेंद बाजी के लिए मैना उब्दा मैच भी चुना लिया भारत के लिए रोहिश शर्मा ने खेली कप्तानी पार 31 गेंदों पर 56 रन बनाए रोहिश शर्मा ने T20 की कप्तानी समालने के बाद अपनी पहली T20 सीरीज भी जीती T20 किरिकर पे 150 चक्षक्य लगाने वाले पहले भारतिय बल्लेबास बने अब रोहिश शर्मा न्यूजिलैंड पर क्लीन स्विप के बाद कप्तान रोहिश शर्मा ने कहा मिडल ओर्डर में अभी भी सुधार की जरूरत है सिरीज जितने के बाद हेट कोच द्रवीर की खिलाडियों को नसीयत का कि हमें अपने पाउं जमिन पर रखने की जरूरत मारत की तरफ से इशान किशन ने 39, श्रेश एयर ने 25, बेंकटेश एयर ने 20 रंच ओड़े न्यूजिलैंड की तरफ से मार्टिन गुप्टिल ने 50, साइफट ने 17, फग्यूसन ने 14 रंवनाए न्यूजिलैंड की तरफ से मिचल सेंटर ने 3 खिराडियों को आउट किया कुलकाता में स्टेडियम के बाहर फैंस ने जायर की खुशी बोले बहुत अच्छा लगा, आज हम बहुत खुश अस्ट्रिया में संपूर्ण लॉकडाउन से पहले क्रिस्मस की तैयारियों में जिटे लोग बाजारों में खरीदारी के लिए भी रूमडी क्रिस्मस की जादा से जादा शॉपिंग कर रहे हैं लोग बढ़ते कुरूना की वज़े से 20 दिनों के लिए लगेगा लॉकडाउन बेलजिया में सरकार की तरफ से लगाए गए कुरूना प्रतिबंदों के खिलाब फुटा लोगों का गुस्सा पूस्टर बैनर के साथ प्रदर्शन प्रदर्शन कारियों को भगाने के लिए पुलिस ने पानी के बॉच्छार की अमेरिका के फिलाडेलफिया में दिल दलाने वाली वरदात गर्वबती महिला की गोली मार कर हत्या की गए मलिया को अग्यात हमला रोने गोली मारी और पुलिस घटना का पता लगा रही है